नमस्कार, बहुत स्वागत है देख रहे हैं Jyotish Zara Hat Ke। मैं हूं आपके साथ आपका एस्ट्रो फ्रेंड संतोष संतोषी। अक्टूबर महीने में चार ग्रहों का बदलाव हुआ है, बड़ा बदलाव है। दो और तीन तारीख को हुए इस बदलाव में मंगल, बुध, शुक्र तीन ग्रह बदले हैं। सूर्य बदलेगा चौथा ग्रह सत्रह तारीख को अक्टूबर में, और फिर राहु का बदलाव भी होगा तीस अक्टूबर को। तो ये पांच ग्रह अक्टूबर महीने में बदल करके क्या उतार चढ़ाव दे रहे हैं आपके जीवन में, किसे विशेष रूप से सावधान रहने की आवश्यकता है, बड़ा परिवर्तन किस राशि में हुआ है, इसकी पूरी व्याख्या, पूरा एनालिसिस लेकर के मैं उपस्थित हूं। पांचों ग्रह आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि क्या कैसे कैसे बदलाव हुआ है और संभलना किसे। सबसे पहले बताते हैं ग्रहों के बदलाव के विषय में। तो बुध बदला है अक्टूबर महीने में। मैं आपको एग्जैक्ट डेट बता देता हूं। एक अक्टूबर को बुध सिंह से कन्या में आया है दोपहर आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर, और इसके बाद तीन अक्टूबर को मंगल शाम छह बज के सत्रह मिनट पर कन्या से तुला में आए हैं तीन अक्टूबर को, और शुक्र दो अक्टूबर को कर्क से सिंह राशि में प्रवेश किए हैं सोमवार के दिन। सत्रह को सूर्य घर बदलेंगे अठारह अक्टूबर को, सत्रह नहीं अठारह को इस बार बदलाव हो रहा, दोपहर एक बज के बयालीस मिनट पर कन्या से तुला राशि में सूर्य का बदलाव है अठारह अक्टूबर को। तो इतने ग्रहों का बदलाव और तीस तारीख को राहु का बदलाव हो जाएगा, मेष से मीन में उल्टा आएगा। तो सबसे ज्यादा प्रभाव जिन राशि पर पड़ेगा उसमें से एक नंबर पे जो राशि है वो है कौन सी?
तुला राशि सबसे ज्यादा प्रभाव आप पर पड़ेगा। वजह बृहस्पति, राहु, चंद्रमा 1 अक्टूबर को आपकी राशि को देख रहे हैं मेष में बैठकर, और 3 को मंगल यहां पर प्रवेश कर जाएंगे केतु के साथ। तो तुला राशि पर 5 ग्रहों का प्रभाव पड़ रहा है पूरे अक्टूबर भर। तो सबसे ज्यादा अगर कोई राशि प्रभावी हो रही है तो वो है तुला राशि। दूसरे नंबर पे जो राशि सबसे अधिक प्रभावी होगी वो हो रही है मेष राशि, क्योंकि 3 ग्रह आपकी राशि में हैं और मंगल केतु की दृष्टि पड़ गई। तो तुला के बाद दूसरी सबसे ज्यादा प्रभावित होने वाली राशि है इस अक्टूबर महीने में इन 5 ग्रहों के परिवर्तन से, वो है मेष राशि। तीसरे नंबर पे जो सबसे अधिक प्रभावी होने वाली राशि है वो है कन्या राशि, जहां पर बुध और सूर्य बैठे हुए हैं। बुध उच्च के होकर के यहां प्रवेश किए हैं और सूर्य यहीं रहेंगे। और तुला में तो 18 तारीख को मंगल के पास सूर्य भी पहुंच रहा है, जब सूर्य परिवर्तन होगा अक्टूबर में ही। तो तुला इस वजह से और ज़्यादा प्रभावी है, एक नंबर पे इसीलिए हमने तुला को रखा है। आप सबसे अधिक प्रभावी होंगे। तो तुला, मेष और कन्या ये 3 राशियां हैं जो अक्टूबर महीने में सबसे ज़्यादा प्रभावी होंगी। अब आप लोग के दिमाग में एक प्रश्न ये चल रहा होगा कि ये प्रभाव किस दृष्टिकोण से कैसा है। तो भैया तुला वालों, यह प्रभाव सामाजिक दृष्टिकोण से अशुभ है, आर्थिक दृष्टिकोण से सो-सो है, 50-50, और मानसिक दृष्टिकोण से मानसिक कष्ट बढ़ाने वाला है, अशुभ है। तो अगर देखा जाए तो आपको 66 अंक मिल रहा है शुभ, 33% अशुभ है अगर ओवरऑल देखा जाए। मेष वालों के लिए यह शुभ परिवर्तन होगा क्योंकि राहु साथ छोड़ेगा और केतु की दृष्टि हट जाएगी और मंगल परम मित्र राशि को देखेगा, मतलब अपने घर को देखेगा, और सूर्य जब तुला में आएंगे तो उच्च दृष्टि से देखेंगे मेष को, जो कि मेष के लिए मूल त्रिकोण के स्वामी सूर्य हैं। तो आपके लिए तो पौ बारह है, मतलब राहु का जो दोष चल रहा था 18 महीने से, उस पे बहुत कुछ अंकुश लगेगा। कन्या राशि के लिए ये परिवर्तन 100% अच्छा है हर लिहाज से। द्वितीय भाव में मंगल की उपस्थिति ले लिया जाए या आने वाले समय में सूर्य की उपस्थिति ले लिया जाए 18 अक्टूबर को, या वर्तमान समय में सूर्य और बुध की उपस्थिति ले लिया जाए, आपके लिए हर प्रकार से ये सकारात्मक है, क्योंकि आपकी राशि का स्वामी बुध उच्च का होकर राशि पर बैठा है। तो जिसके लिए थोड़ा सा अशुभ है वो बजरंग बली की उपासना करे और आनंद उठाए। बोलो सियावर रामचंद्र की जय। अक्टूबर महीना में 7 से 14 अक्टूबर गया जी में रहेंगे, मिलना हो तो मिल लीजिए। इसके बाद चंडीगढ़, देहरादून, जयपुर, इंदौर, मुंबई आदि शहर आ रहे हैं। देखिए उसकी झलक। हमें दीजिए इजाज़त, अपना बहुत ख्याल रखिए। नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य संतोष संतोषी जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है।
कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रह दीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रह दीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।